हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे एक नए वीडियो में। दोस्तों, आप लोग हमारे पिछले वीडियो के कमेंट बॉक्स में भर भर के कमेंट कर रहे थे कि पंकज भाई मुझे भी Option Trading सीखना है, मुझे भी Option Trading सिखाओ। तो फाइनली दोस्तों आज हमने डिस्कस किया है कि आज से ही मैं आपको Option Trading सिखाने वाला हूं। दोस्तों आज का ये जो वीडियो है वो Option Trading का एकदम निचला हिस्सा होने वाला है, यानी कि ये फर्स्ट पार्ट है Option Trading का। इसके बाद मैं part two, part three, part wise part करके वीडियो बनाता रहूँगा और आप लोग उसको एक एक देखकर सीख सकते हो। दोस्तों देखो, जब कोई घर बनता है तो घर की नींव जितनी मजबूत बनाई जाती है, घर उतना ऊंचा बनाया जाता है, उतना ही बड़ा बनाया जा सकता है। ठीक उसी प्रकार अगर आप लोगों को भी Option Trading से पैसा कमाना है तो आप लोगों को Option Trading की जो बेसिक सी जानकारी है उसके बारे में जानना आपको बहुत ही ज़रूरी होता है। तो फाइनली आज ये जो पार्ट वन है, इस वीडियो में हम आपको Option Trading की एकदम छोटी से छोटी जानकारी बताने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि वीडियो की भावना में आप खो जाने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब आप Option Trading करोगे तो किसी न किसी डीमेट अकाउंट में ही आपको करना पड़ेगा। तो अगर से आप लोग के पास डीमेट अकाउंट है तो तो वेल एंड गुड, अगर आप लोगों के पास कोई भी डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Angel One और धन ब्रोकर का लिंक दे दिया हूं, आप वहां से अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब कुछ लोग का सवाल ये भी आएगा कि पंकज भाई Angel One और धन ही क्यों बता रहे हो? तो भाई मैं बहुत सारे ऐप में अपना डीमेट अकाउंट ओपन किया था, लेकिन मुझे वो अच्छा नहीं लगा। मैं अब Angel One और धन में अपना डीमेट अकाउंट यूज करता हूँ ट्रेडिंग करने के लिए। तो आ, मेरे हिसाब से ये सबसे अच्छा ऐप है, तो आप लोगों को भी इसी में अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहिए। तो अगर आप लोग करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। अब टॉपिक पर आते हैं। देखो यार, Option Trading को ज़्यादा डीप में समझने से पहले हम आपको बताते हैं कि ऑप्शन क्या है और ट्रेडिंग क्या है, क्योंकि ऑप्शन अलग है, ट्रेडिंग अलग है। बहुत से लोग Option Trading तो करते हैं, लेकिन उन्हें ये भी नहीं मालूम है कि ऑप्शन क्या होता है और ट्रेडिंग क्या होता है। तो मैं आपको ऑप्शन के बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों आप स्टॉक मार्केट यानी कि शेयर मार्केट में किसी भी कंपनी का शेयर खरीदते हो तो उसे स्टॉक मार्केट कहते हैं। लेकिन आप किसी भी कंपनी के शेयर इसमें नहीं खरीद सकते हो Option Trading में। आप इसमें कंपनी का जो शेयर होता है छोटा सा भाग खरीदते हो। जैसे निफ्टी में आप ट्रेडिंग करते हो, बैंक निफ्टी में करते हो। निफ्टी में तो देश की सबसे बड़ी पचास कंपनी है। अब पचासों कंपनी का शेयर तो आप खरीद नहीं पाओगे। अभी टीसीएस का जो शेयर है वो सत्तर बहत्तर हज़ार के पास में है, तो आप एक शेयर उसका खरीदोगे तो आपको सत्तर बहत्तर हज़ार देना पड़ जाएगा, और जब एक रुपया बढ़ेगा तो आपको एक रुपया का फायदा होगा। यानी कि आप सोचो, आप सत्तर बहत्तर हज़ार रुपया लगाकर एक रुपया तो कमाओगे नहीं, इसलिए आप बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हो। तो बैंक निफ्टी में हम लोग क्या करते हैं, जो शेयर है उसकी छोटी छोटी जो भागे होती है, छोटा छोटा जो उसका हिस्सा होता है, हम छोटे छोटे हिस्सों को खरीदते हैं। Option Trading में यही होता है, जो शेयर का छोटा हिस्सा होता है उसे ही ऑप्शन कहते हैं। दोस्तों देखो, आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीदोगे कम पैसा मिलेगा, लेकिन छोटा ऐसा ही हिस्सा खरीदकर हम लोग ज़्यादा पैसा बना सकते हैं। तो शायद आप समझ गए होंगे कि ऑप्शन किसे कहते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि ट्रेडिंग किसे कहते हैं। दोस्तों देखो, ट्रेडिंग का हिंदी होता है व्यापार। अब व्यापार किसे कहते हैं? जैसे मान लो मैंने दस रुपये में गेहूं खरीदा और पंद्रह रुपये में मैंने किसी को बेच दिया, तो मुझे पाँच रुपये का प्रॉफिट हो गया। तो इसी खरीदने और बेचने की प्रक्रिया को व्यापार कहते हैं और व्यापार का इंग्लिश होता है ट्रेडिंग। तो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग इसी को कहते हैं। जैसे हम किसी भी ऑप्शन को बाई करते हैं, सेल करते हैं, तो उसे ही ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि खरीदने और बेचने की जो प्रक्रिया है उसे ट्रेडिंग कहते हैं। अब दोस्तों आप शायद समझ गए होंगे कि ऑप्शन क्या होता है और ट्रेडिंग क्या होता है। अब दोस्तों ट्रेडिंग भी कई प्रकार का होता है। जैसे हम लोग Option Trading में स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, बीटीएसटी ट्रेडिंग करते हैं, स्कैल्पिंग ट्रेडिंग करते हैं, पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं। तो ये सभी ट्रेडिंग क्या है और कैसे काम करती है, इसके बारे में हम पार्ट टू में डिस्कस करने वाले हैं। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं पार्ट टू वाले वीडियो में।